श्री गनेशाय नमाहा नमशकार दोस्तों ये राशी फल चंदर राशी पर आधरित है चंदरमा मन का कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते है वो चंदरमा की स्तिती लेकर आती है और इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज की जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है और इसके according हमारा दिन अच्छा या बुरा जाता है तो आईए जानते हैं इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम ला रहे है दोस्तो ये दिन आपके लिए खास है जी हाँ आज चंद्रमा की पोजिशन बहुत बढ़िया रहेगी चंद्रमा इस दिन आपकी कुणली में दस्वे भाव में है ये कर्म भाव है इस दिन मान सनमान प्राप्त होगा धन अरजित करने के लिए ये दिन बहुत बढ़िया रहेगा तो आर्थिक स्थिती और अच्छी होगी दस्वा भाव कर्म भाव है यानि नोकरी बिजनेस आपके प्रोफेशन में आपको काफी लाब मिलेगा नए मोके भी मिल सकते है काम का बोज आप पर जरूर रहेगा और उस वज़े से शायद थोड़ी एनरजी की कमी भी मैसूस हो सकती है दोस्तो एक बात याद रखे चंद्रमा कर्म भाव में होने के कारण आपको कर्म पर विश्वास करना होगा भागय के भरो से बैठने वाला दिन ये नहीं है तो आप कर्म कीजे कर्म का फल आपको अवश्य मिलेगा लेकिन अगर आप कर्म नहीं करेंगे तो फल की अपेक्षा भी नहीं कर सकते इस समय में निवेश करना अच्छा रहेगा निवेश से फायदा होने की योग बन रहे है ये समय आपके फेवर में है साड़ी अर्चने व सारी परिशानिया जो आपको सता रही थी वो नहीं रहेगी सारे काम आसानी से पूरे हो जाएगे ये दिन आपके जीवन में नए रास्ते खोल सकता है आपकी तरक्की के नए रास्ते खोल सकते है बस आपको सही दिशा में कर् का ये सही समय है स्टूडन्स के लिए भी ये समय बहुत जादा अच्छा रहेगा ग्रहों की स्थितिया आपको सपोर्ट कर रही है स्टूडन्स को इस दिन मदद जरूर मिलेगी दामपत्य जीवन में भी मदूरता रहेगी पती-पत्नी के बीच कोई कड़वाहट है तो वो वाहित लोगों को अपने शादी से जुड़े प्रस्ताव अपने माता-पिता के सामने रखने है तो ये समय आपके लिए सही है दोस्तो इस दिन आपका स्वास्त अच्छा रहेगा थोड़ी बहुत कमरदर्द की शिकायत इस समय में आपको सता सकती है स्वास्ते से कोई बड़ी समस्या नहीं आएगी तो कुल मिला के स्वास्ते के लिए ये दिन अच्छा ही रहेगा इस दिन ब्लैक कलर का इस्तेमाल करना आपके लिए लखी साबित होगा और आठ नंबर इस दिन आपके लिए लखी रह सकता है दोस्तो ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है कभी कभी हमारी परसनल कुडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी फल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मार्गदर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा